अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे। सुबह का समय हो गया, यहाँ पर उठ गए हैं। आज का ब्लॉगिंग में हम क्या क्या करेंगे आप लोग के पास शेयर करेंगे। अगर मेरा ब्लॉगिंग चैनल आप लोग का पसंद है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज हम ब्लॉगिंग चैनल में किचन टिप्स लेके आए हैं, बहुत ही काम आने वाला है और बहुत ही किचन का पैसा बचत होने वाला है और समय से पहले आपका काम भी ख़त्म हो जाएगा। यहाँ पर हम पहला टिप्स दिखा रहे हैं लौकी का। मार्केट से लौकी लेके आते हैं लेकिन पता भी नहीं चलता है, जब यहाँ पर घर में बनाते हैं तो उस समय बहुत सारा दाना निकल जाता है, अच्छा नहीं लगता है खाने में, तो वाला कैसे पता चलेगा। यहाँ पर हम देखिए नाखून डुबा के दिखा रहे हैं। इस तरह अगर लौकी डूब जाएगा नाखून तो आपको पता चल जाएगा ये लौकी एकदम फ्रेश है, ताज़ा है और बहुत ही अच्छी तरह से लगेगा खाने में और दाना भी नहीं निकलेगा। ये वाला टिप्स आप लोग का ज़रूर पसंद आएगा। पसंद आएगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब यहाँ पर लौकी को हम अच्छी तरह से छील लेंगे। समय से पहले इस तरह लौकी चाहे कोई भी सब्ज़ी काट करके रखिएगा तो आपका किचन का बहुत ही समय बचेगा और समय से पहले आपका काम भी ख़त्म हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हम लौकी का छिलका जो है वो वाला हम फेंकेंगे नहीं, ये वाला भी काम में आ जाएगा। जो आपका घर में पेड़ पौधा है छोटा छोटा फूल वगैरह का, उसमें दे दीजिए, बहुत ही इसमें एनर्जी रहता है। अब यहाँ से हम कट लगा लेंगे दोनों साइड। सुबह बहुत ही काम रहता है, इसीलिए ये वाला करके रखिए, रात को ही सब्ज़ी काट करके रखिए और फ्रिज में रख दीजिए। और अगर ठंडा का मौसम है तो आपका सब्ज़ी ख़राब नहीं होगा, बाहर में भी रख सकते हैं। और गर्मी का सीज़न अभी चल रहा है, इसीलिए फ्रिज में रख दीजिए, एकदम सब्ज़ी फ्रेश रहेगा। और सवेरे उठ करके खाली सब्ज़ी बनाना है, इसमें कोई झमेला नहीं, झंझट नहीं और काम भी एकदम आसान हो जाएगा। और समय से पहले आपका नाश्ता भी बन करके तैयार हो जाएगा। ये वाला टिप्स आप लोग का ज़रूर पसंद आएगा। पसंद आएगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर हम छोटा छोटा पीस करके काट लिए हैं। अब यहाँ पर हम एक बोतल लिए हैं, बोतल में भर करके रखेंगे। अभी गर्मी का सीज़न है, गर्मी का सीज़न में फ्रिज में बहुत सारा सामान रहता है, इसीलिए जगह नहीं रहता है, तो इसी तरह बोतल काट करके रखिए, आपका सब्ज़ी भी फ्रेश रहेगा और फ्रिज में भी जगह रहेगा। अब यहाँ पर हम जितना भी लौकी काटे हैं सब हम इसमें डाल दिए हैं। और यहाँ पर कितना सुंदर भी दिख रहा है, देखिए इस तरह करके भर भर के रखिए, आपका काम भी आसान हो जाएगा और किचन का काम एकदम समय से पहले ख़त्म हो जाएगा। अब यहाँ पर हम इस तरह करके पैक करके कहीं फ्रिज का कोने में हम रख देंगे। हम पूरा लौकी अगर रख देते हैं तो फ्रिज का जगह बहुत ही ज़्यादा ले लेता है, इसीलिए इस तरह करके रखिए, आपका जगह भी बच जाएगा और समय से पहले भी काम ख़त्म हो जाएगा। ये वाला टिप्स आप लोग का ज़रूर पसंद आएगा। पसंद आएगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा।
अगले टिप्स के लिए आगे बढ़ते हैं। मार्केट चले जाते हैं, मार्केट से हम लोग चावल ख़रीद के लाते हैं। हम लोग को पता भी नहीं चलता है नकली चावल है ना असली चावल है। तो यहाँ पर हम एक गिलास में पानी लिए हैं और पानी में चावल को डालेंगे। अगर चावल अगर सही रहेगा, ओरिजिनल रहेगा तो चावल एकदम नीचे बैठ जाएगा और अगर डुप्लीकेट रहेगा, प्लास्टिक का रहेगा तो ऊपर में तैरने लगेगा। देखिए मेरा चावल एकदम ओरिजिनल है, यहाँ पर मेरा एक दाना भी ऊपर नहीं आया है। इस तरह करके अंदर में यदि अगर चावल बैठ जाएगा तो समझ जाएगा ये एकदम ओरिजिनल चावल है, प्लास्टिक का नहीं है। आजकल मार्केट में प्लास्टिक का भी चावल उठा है, खाने में भी उसी तरह लगता है जिस तरह चावल ओरिजिनल रहता है उसी तरह, लेकिन उस पकने में बहुत ही समय लगता है। इसीलिए ये वाला टेस्ट करके ही ये वाला टिप्स आप लोग का अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगले टिप्स के लिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम एक कटोरा लिए हैं। अभी गर्मी का सीज़न आ गया, गर्मी का सीज़न में तो हर घर में दही रहता ही रहता है। हर समय मार्केट से ख़रीद के लाने का ज़रूरत नहीं है। इस तरह करके घर में दही जमाइए, एकदम तुरंत जम जाएगा। किस तरह जमाना है दिखाते हैं आप लोगों को। यहाँ पर हम एक कटोरा लिए हैं और कटोरा में यहाँ पर हम थोड़ा सा जामन लेंगे। पहले ही हम दही जमा के रखे थे, वही वाला हम लिए हैं। थोड़ा सा ज़्यादा लेने का ज़रूरत नहीं, थोड़ा सा लेने से ही आपका काम बन जाएगा। यहाँ पर हम छोटा चम्मच में दो चम्मच लिए हैं दही। सीज़न में ज़्यादा समय नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी दही बन करके तैयार हो जाएगा। अब यहाँ पर हम दूध लिए हैं, दूध एकदम गाढ़ा रहना चाहिए, दूध में ज़रा सा भी पानी नहीं रहना चाहिए, तब जाके आपका दही एकदम थिक बनेगा और बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में। घर का जमाया हुआ दही बहुत ही टेस्टी लगता है, मार्केट से कहीं ज़्यादा घर में बनता है अच्छा दही। और इसी तरह करके आप घर में दही बनाइए, बहुत ही आसानी से दही जम जाएगा, मार्केट से लाने का ज़रूरत नहीं है। चीज़ में अगर ध्यान दीजिएगा तो आपका किचन का बहुत ही पैसा बचेगा और बहुत ही समय से पहले काम बन के तैयार हो जाएगा। अगले टिप्स के लिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम एक छोटा सा बोतल लिए हैं। ये वाला बोतल सॉस वाला बोतल है, जो बच्चा लोग का चाउमीन उमीन बनता है वही वाला हम चिली सॉस वाला बोतल लिए हैं। आप कोई भी बोतल ले सकते हैं। यहाँ पर हम जो प्लास्टिक चिपका है वो वाला हम हटाएंगे और हटाने के बाद क्या करेंगे दिखाते हैं। वीडियो में बना रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा, तब जाके पता चलेगा यहाँ पर हम बोतल में क्या करेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम बोतल का प्लास्टिक हम हटा लिए हैं। अक्सर क्या होता है, हम लोग का किचन में बहुत ही काम रहता है, जब भी हम लोग तेल उल निकालते हैं तो बहुत ही दिक्कत होता है। इसीलिए ये वाला हम टिप्स लेके आप लोग के पास आए हैं। अगर मार्केट हम जाते हैं तो बहुत सारा पैसा खर्च हो जाता है, बहुत सारा पैसा भी ले लेता है। इसीलिए घर में ही छोटा-छोटा जुगाड़ करके बोतल में बहुत सारा किचन का पैसा बचत हो जाएगा। मार्केट अगर ख़रीदने जाएंगे तो एक सौ डेढ़ सौ रुपया लग जाता है एक बोतल का।
और इससे ज़्यादा महंगा वाला लेना है तो ज़्यादा ही दाम लेता है, इसीलिए एकदम सिंपल वाला यदि लेना है तो डेढ़ सौ रुपये लेता ही लेता है। तो इस तरह करके घर में बनाइए और डेढ़ सौ रुपया, दो सौ रुपया बचाइए किचन का, बहुत ही पैसा बच जाएगा आपका किचन का। अब देखिए यहाँ पर हम छोटा सा हम होल कर लिए हैं। अब यहाँ पर हम सरसों का तेल बोतल में भरे हैं और यहाँ पर हम ढक्कन को बंद कर देंगे। बोतल हो जाता है, खाली हो जाता है तो हम लोग फेंक देते हैं, लेकिन फेंकने से पहले एक बार इस तरह बना करके देखिएगा, बहुत ही किचन में काम आएगा और बहुत ही आपका किचन का पैसा बचेगा। अब यहाँ पर हम एक पैन गर्म होने दिए हैं, पैन में तेल डालेंगे। देखिए यहाँ पर हम जितना हमको ज़रूरत है उतना ही तेल गिरेगा, इससे ज़्यादा नहीं गिरेगा। ऐसे ही हम लोग तेल यदि अगर निकालते हैं तो बहुत ज़्यादा तेल निकल जाता है और बहुत ही बर्बाद हो जाता है तेल। तो इस तरह करके हम जुगाड़ लगाएँ और यहाँ पर हम तेल निकाल के दिखा रहे हैं किस तरह एकदम बूंद बूंद जैसा तेल निकला है। अगर ये वाला टिप्स आप लोग का पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगले टिप्स के लिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम आलू लिए हैं। अक्सर क्या होता है, जल्दीबाजी में हम लोग आलू कुकर में बॉयल होने देते हैं और कुकर में जब बॉयल होने देते हैं तो बहुत ही आलू ख़राब हो जाता है। कभी-कभी क्या होता है, आलू एकदम फट जाता है, फट के निकल जाता है। तो यहाँ पर हम एक टिप्स लेके आए हैं। यहाँ पर हम एक चम्मच नमक लिए हैं और यहाँ पर थोड़ा सा पानी डालेंगे। नमक लेने से क्या होगा, आपका आलू एक से दो सीटी में ही सीज जाएगा और आपका आलू फटेगा नहीं। अगर ये वाला टिप्स आप लोग का पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप लोग जो लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है। अगले टिप्स के लिए आगे टिप्स के लिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम दो आम लिए हैं और आम लेने से पहले कच्चा आम ही लेना है, पका हुआ आम नहीं लेना है। और ये वाला जो डंटी है वो वाला निकाल देना है। अक्सर गर्मी का सीज़न में बहुत ज़्यादा धूप रहता है और धूप में कच्चा आम खाना भी बहुत ही ज़रूरी है। अब देखिए यहाँ पर हम डंठल को हटा दिए हैं। डंठल जैसे रहना ना चाहिए। गर्मी में आदमी इधर उधर जाता है तो बहुत ही दिक्कत होता है, लू लग जाता है। तो इस तरह करके आप आम को बना करके और सवेरे बच्चा लोग को दे दीजिए, बड़े लोग को दे दीजिए शरबत बना करके। आपका बच्चा का कभी लू भी नहीं लगेगा और ना गर्मी लगेगा। लू लगने से और गर्मी लगने से बहुत ही दिक्कत होता है, कभी-कभी बीमार पड़ जाता है, उल्टी पैखाना होता है, बहुत सारा बीमारी हो जाता है। तो इस तरह करके आम को गैस चालू करके इस तरह पका लीजिए, उलट पुलट करके। आम अच्छी तरह से पकाना है, जैसे कच्चा आम नहीं खाना है। कच्चा आम खाने से शरीर में जलन होता है, इसीलिए कच्चा आम को नहीं खाना है। जब भी आप आम लाइएगा तो इस तरह करके गैस में पका लीजिएगा। और जब बच्चा लोग स्कूल जाते हैं सुबह सुबह तो इस तरह करके दे दीजिए शरबत बना करके एक एक गिलास। बच्चा का कभी आपका लू नहीं लगे। आम में बहुत सारा गर्मी रहता है, इसीलिए आम जब पकाइएगा तो उस तरह निकलेगा रस जैसा, तो समझ जाएगा इसका जितना भी गर्मी है सब निकल गया है। देखिए किस तरह निकल गया है और आम भी अच्छी तरह से पक गया है। और आम पकाने के बाद तुरंत शरबत बना के नहीं देना है, का शरबत बनाना है तो रात को ही पका के रख लीजिएगा और सुबेरे शरबत बना के बच्चे लोग को दे दीजिए और पी करके स्कूल चले जाएंगे।
बहुत ही गर्मी अभी बढ़ गया है, गर्मी बढ़ गया है तो इस तरह करके दीजिए बच्चा लोग को, कभी लू नहीं लगेगा और नहीं आपका बच्चा बीमार पड़ेगा। अब यहाँ पर हम अच्छी तरह से आम को पका लिए हैं उलट पुलट करके। जितना अच्छी तरह से पकेगा उतना ही जो आम का गूदा रहता है वो सब अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर हम उलट पुलट के चारों तरफ़ हम पका लिए हैं। आम को हम अच्छी तरह से पका लिए हैं। अब यहाँ पर हम एक प्लेट में निकाल के दिखाते हैं किस तरह मेरा आम एकदम, देखिए यहाँ पर हम चाकू एक डुबा के दिखा रहे हैं एकदम किस तरह डूब जा रहा है और एकदम सॉफ्ट हो गया है और सॉफ्ट हो जाएगा अगर रात भर आम को रखिएगा तो ठंडा होने के बाद। देखिए किस तरह एकदम आम एकदम पक के तैयार हो गया है। ठेले वाला से भी अच्छे बन करके तैयार हो जाएगा आम का शरबत। अब यहाँ पर हम आम को पका करके तैयार कर लिए हैं। देखिए किस तरह एकदम सॉफ्ट हो गया है और रात भर अगर आम रहेगा तो और सॉफ्ट हो जाएगा और ठंडा होने के बाद ही ये आम अच्छी तरह से काम करेगा। टिप्स के लिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम ग्लूकोन डी लेके आए हैं। देखिए, और ये वाला हम लोग खोल देते हैं तो बहुत सारा नुकसान भी हो जाता है, चींटी वगैरह बहुत घुस जाता है। तो ये वाला हम क्या करेंगे दिखाते हैं आप लोग को। देखिए यहाँ पर हम कट कर लिए हैं और कट करके ऐसे ही यदि छोड़ देते तो इसमें हवा भी लग जाता है और चींटी भी घुस जाता है। तो चींटी ना घुसे वो वाला हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर हम पैकेट को अच्छी तरह से फोल्ड कर लिए हैं, मोड़ लिए हैं और यहाँ पर हम दोनों साइड वाला पैकेट को हम अच्छी तरह से बंद कर लिए हैं और ऊपर वाला भी इस तरह करके हम बंद कर लिए हैं। अब यहाँ पर हम एक रबर बैंड लगाएँगे। गर्मी का सीज़न में हर घर में आता है तो ये वाला कैसे रखना है तब जाके आपका सुरक्षित रहेगा, हवा भी नहीं घुसेगा और नहीं चींटी घुसेगा। ये बहुत ही काम आने वाला है। इस तरह रख दीजिए, आपका बहुत ही सुरक्षित रहेगा। एक इसके लिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम हरी मिर्चा लेकर के टिप्स दिखा रहे हैं। अक्सर क्या होता है, किचन में बहुत सारा हरी मिर्चा रहे, रहे चाहे लाल मिर्चा रहे, मिर्चा का ही ज़्यादा ज़रूरत रहता है। और जब मिर्चा हम लोग काटते हैं तो हाथ में बहुत जलन होता है, लगता है क्या करें क्या नहीं। इसीलिए यहाँ पर हम एक छोटा सा टिप्स लेके आए हैं, ज़रूर पसंद आएगा आप लोग को। पसंद आएगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पर हम सब डंठल को हटाने के बाद क्या करेंगे दिखाते हैं। अब देखिए यहाँ पर हम सब डंठल को हटा लिए। यहाँ पर कितनों अब मिर्चा काटिएगा तो आपका नहीं हाथ में जलन होगा, नहीं आपका हाथ हाथ में जलन होता है तो दो घंटा तक रह जाता है। इसीलिए यहाँ पर हम एक छोटा सा टिप्स लेकर आए हैं। यहाँ पर हम कांटा चम्मच लेंगे और कांटा चम्मच में मिर्चा को हम पीछे साइड से इस तरह करके सब घुसा लेंगे। जितना भी आप मिर्चा काटिएगा आपका नहीं हाथ जलेगा और नहीं आपका तकलीफ़ होगा। यहाँ पर हम कांटा चम्मच में यहाँ पर जितना भी घुसेगा उतना हम घुसा लेंगे। यहाँ पर हम तीन से चार घुसाएँगे और एक साथ इतना सारा मिर्चा कट करके तैयार हो जाएगा। काम भी आसान हो जाएगा और हाथ भी नहीं जलेगा और किचन का काम बहुत ही जल्दी ख़त्म हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हम कैंची लेंगे। यहाँ पर हम कैंची से काटेंगे। आप चाहे तो चाकू से भी काट सकते हैं। यहाँ पर हम कैंची में इस तरह करके आप चाहे तो मोटे भी काट सकते हैं, पतले भी काट सकते हैं। जितना आप महीन काट सकिएगा उतना महीन काट सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर हम इस तरह करके इतना सारा हरी मिर्चा को काट करके तैयार कर लेंगे और बहुत ही जल्दी का काम बहुत ही आसान हो जाएगा। घंटों के काम मिनटों में बन करके तैयार हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हम इसी तरह से मिर्चा काट करके तैयार कर लेंगे। बहुत ही आसानी से कट जाएगा और बहुत ही जल्दी काम ख़त्म हो जाएगा। देखिए इतना सारा हम काट के दिखाए हैं। नहीं आपका हाथ जलेगा और नहीं नाखून जलेगा। कभी कभी क्या होता है, उंगली फटा हुआ रहता है तो बहुत सारा जलन होता है। ये वाला टिप्स आप लोग का अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा।